ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मेष यानी कि एरीज के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो है चार दिसंबर चार नवंबर से दस नवंबर दो हज़ार चौबीस के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह मेष के लिए? मेरा साप्ताहिक राशिफल प्रमुखतः चंद्रमा और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ गति से भागते हैं और करीबन सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। तो स्वाभाविक है कि इतनी जल्दी अगर राशि बदलेंगे तो पूरा हफ्ता जो कि सात दिन का होता है उसमें कई बार उनका राशि परिवर्तन होगा। आ, कई ग्रहों से वो युति बनाते हैं पूरे हफ्ते में, भावों में जाते हैं। और चंद्रमा की विशेषता ये होती है कि क्योंकि वो मन के कारक होते हैं और जिस भी भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं, इसलिए उनका डे टू डे एक्टिविटीज़ पर प्रभाव बहुत होता है और इसलिए साप्ताहिक राशिफल की विशेषता बहुत बढ़ जाती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मेष है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते, जहां से आपको ज़्यादा रिलेट करता है वहां से इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। मेरा मत व्यक्तिगत ये है कि लग्न राशि से देखेंगे तो अच्छा है। शुरू करते हैं। चंद्रमा का जो गोचर होगा इस हफ्ते वो पाँच तारीख की सुबह को होगा। हमने वृश्चिक की तो बात कर रही थी पिछले हफ्ते, तो यहाँ पे जो उनका गोचर होगा वो पाँच तारीख की सुबह से होगा और वो आपके धनु में आकर प्रवेश कर जाएंगे और सात तारीख शाम के छः बजे तक यहीं पर रहेंगे। अब चंद्रमा का भाग्य स्थान में आना अच्छा ही होता है। जो अनिश्चितता हफ्ते पिछले हफ्ते के अंत में आई थी वो कम होना शुरू होगी और एक प्रकार से चंद्रमा नीच के भी थे, अष्टम में भी थे, तो मानसिक स्तर पर काफ़ी प्रभाव पड़ा होगा। आप देखेंगे हफ्ते का जो शुरुआती भाग ही है वो मानसिक स्तर पर आपका अच्छा जाएगा, एक अच्छा अनुभव होगा, इमोशनली बहुत अच्छा फील करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि भाग्य का साथ मिलेगा। आपके केंद्र के स्वामी हैं, भाग्य स्थान में बैठे हैं, लक्ष्मी योग बनता है, भाग्य योग बनता है। और चंद्रमा, जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि किसी भी स्थान में आते हैं तो उसको एक्टिवेट कर देते हैं, तो बहुत संभव है कि हफ्ते के शुरुआत में ही कोई अच्छी न्यूज़ आपको प्राप्त हो सकती है। यहाँ पे गुरु से अष्टम में है तो ये शकट योग बन गया, कोई महत्वपूर्ण कार्य डिले हो सकता है, इसलिए जितना अपने आप को ऑर्गेनाइज रख सकते हैं, जितना अपने आप को वेल प्लान रख सकते हैं, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। यात्रा के योग बन रहे हैं हफ्ते के शुरुआती भाग में, और कोई धार्मिक अनुष्ठान कराना है उसके लिए भी हफ्ते का जो शुरुआती भाग है अच्छा है। नवांश कुंडली कह रही है कोई अच्छी न्यूज़ आएगी, घर के लिए कुछ अच्छा होगा, भाग्य का साथ मिलेगा। दशांश कुंडली कह रही है कार्यक्षेत्र में शॉर्टकट्स मत लीजिएगा, महंगे पड़ेंगे। बिजनेस की जहाँ तक बात है कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होगी, पार्टनर से झगड़े हो सकते हैं। लव लाइफ की जहाँ तक बात है आ, ऐसा लग रहा है कि भौतिक चीज़ें इतनी स्ट्रांग हो चुकी हैं या फिर उनका प्रभाव इतना हो चुका है कि जो इमोशनल तत्व है रिलेशनशिप का वो ख़त्म हो गया है। इस पर विचार कीजिएगा। वैवाहिक जीवन में झगड़े होते हुए दिख रहे हैं। स्टूडेंट्स के लिए अति सौभाग्यशाली समय है, भाग्य का साथ मिलेगा, कुछ अच्छा होगा। सेहत की जहाँ तक बात है, जोड़ों का दर्द, पेट के रोग और गले के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में सप्तम भाव बली है। जो लोग बिजनेस करते हैं कुछ नया मौका अवश्य उनको प्राप्त हो सकता है। बस ध्यान ये दीजिएगा कि जितना हो सके अपने खर्चों पर नियंत्रण आपको रखना है और पार्टनर्स के साथ थोड़ा सा व्यवहार अच्छा रखना है। सात तारीख शाम के छः बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके दसवें घर में, यानी कि कर्म भाव में, और नौ तारीख रात के साढ़े ग्यारह तक यही रहेंगे। इसी दिन शुक्र का गोचर भी हो जाएगा और वो आपके नवम भाव में आकर बैठ जाएंगे। <clears throat> चंद्रमा का दसवें घर में आना वैसे अच्छा ही होता है। आ, यहाँ पे अगर हम बात करें चंद्रमा की तो वो आपके केंद्र भाव के स्वामी हैं और केंद्र भाव के स्वामी होने के नाते, क्योंकि वो आपके केंद्र भाव में ही बैठे हैं, तो ये एक प्रकार का राजयोग बनता है। ये भी आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है चंद्रमंगल योग बन रहा है, क्योंकि मंगल आपके दसवें भाव को और अपनी उच्च की राशि को और चंद्रमा को देख रहे हैं, तो ये भी आपके लिए विशेष चीज़ है। कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। इवन जिसका प्रमोशन का बात चल रहा था इस टाइम पे या इस टाइम पे वो प्रोसेस स्टार्ट होता है, उनके प्रमोशन के योग भी बन जाते हैं। वक्री गुरु देख रहे हैं और मंद मंगल देख रहे हैं। गुरु वक्री हो चुके थे, मंगल वक्री दिसंबर में होंगे, लेकिन वो मंद हैं, उनकी स्पीड धीरे है। तो प्रॉब्लम क्या होगी कार्यक्षेत्र में ना, आपके कार्य डिले होंगे और कार्य डिले होते हैं तो उसके कारण प्रॉब्लम बढ़ती है। तो इस चीज़ पर आपको ध्यान देना है। बृहस्पति, केतु, मंगल तीन ग्रहों की दृष्टि चंद्रमा पर और दसवें घर पर है, यानी कि कार्यक्षेत्र में कुछ सीखने का, कोई नया एक्सपीरियंस लेने का आपको मौका प्राप्त हो सकता है। ये एक अच्छी चीज़ है। नवांश कुंडली बता रही है कि आ, घर में माहौल अच्छा रहेगा और पूरे घर के लिए ही कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। दशांश कुंडली कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने के मौके दिख रहे हैं। गुस्से से बचिएगा कार्यक्षेत्र में, क्योंकि बहस हो सकती है। बिजनेस कोई नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, थोड़ा बच के रहेगा। कभी कभी कुछ फ्रॉड एक्टिविटीज़ भी हो जाती हैं और यहाँ पे ऐसा ही योग बन रहा है। तो इंग्लिश में कहते हैं too good to be true. कभी कुछ ऐसे मौका दिखे ना कि बहुत ही सब कुछ ही अच्छा है उसमें, तो थोड़ा बच के रहेगा। कोई एग्रीमेंट वगैरह इस टाइम पे साइन मत कीजिएगा। लव लाइफ में बहुत टेंशन दिख रही है, बहुत स्ट्रेस दिख रही है, कई ऐसी बातें हैं जो मिलकर तंग करेंगी। वैवाहिक जीवन झगड़े दिख रहे हैं, ईगो क्लैशेस, इन लॉस की प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, एक प्रकार से अपनी सेहत पर आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा, मानसिक, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि उसका प्रभाव अच्छा नहीं है या से मानसिक सेहत पर प्रभाव अच्छा नहीं है और उसके कारण हर चीज़ पर इफेक्ट हो रहा है। अगर हम सेहत की ही बात करें तो आपको कफ रोग, गले के रोग और हृदय संबंधित रोग अगर है ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका बारहवां घर बली है, खर्चे थोड़े से बढ़ सकते हैं लेकिन विदेश संबंधित कार्यों में सफलता मिलने के योग हैं। नौ तारीख रात के साढ़े ग्यारह बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके तीसरे घर में और यहाँ पर युति बनाएंगे शनि के साथ और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना अच्छा ही होता है, यहाँ पे लाभेश के साथ हैं, ये भी अच्छा है। चौथे घर के स्वामी है, अपने से अष्टम में है और ग्यारहवें घर के स्वामी के साथ है। कोई प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे थे, बहुत अच्छा योग है। घर में अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन नहीं भूलना चाहिए कि शनि क्या है, शनि तो शनि है और शनि चंद्रमा क्या बना, विषयोग। उदासीनता रहेगी, भौतिक रूप से कुछ भी अच्छा भी हो जाए ना तो उसका प्रभाव कोई मानसिक रूप से अच्छा नहीं महसूस होगा। और मंगल की दृष्टि भी है, यानी कि घर में झगड़ा हो सकता है क्योंकि मंगल चौथे घर में बैठकर चौथे घर के स्वामी को देख रहे हैं जो अपने से अष्टम भाव में है। तो यहाँ पर पर्सनल लाइफ पे और इमोशनल लाइफ पर थोड़ा सा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। नवांश कुंडली बता रही है कि अपनी खुशियों पर ध्यान दें, अपने इमोशनल लाइफ पर ध्यान दें। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में कंफ्यूजन दिख रही है, किसी पर भरोसा मत कीजिएगा, अपने काम पर फोकस कीजिएगा, गलतियां होने की बड़ी संभावना है। बिजनेस की जहां तक बात है, अच्छा टाइम है, पैसा आएगा, एक बैलेंस दिख रहा है। लव लाइफ, थोड़ा फोकस और टाइम अपने पार्टनर को देना पड़ेगा वरना प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन, जो दिक्कतें परेशानियां आ रही थी उनसे निकलने का मौका मिलेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कोई एग्जाम पड़ता है आपका इस टाइम में तो बहुत अच्छा करेंगे। सेहत के संदर्भ में अगर बात करें तो आपको नसों के रोग और इन्फेक्शन तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में भाग्यस्थान बली है, भाग्यस्थान बली है, चंद्रमा लाभ स्थान में है, बड़े धन की प्राप्ति और कोई बड़ा लाभ या कोई बड़ा अटका हुआ कार्य आपका पूर्ण हो सकता है। उपाय के स्वरूप में हनुमान बाहुक का दो बार पाठ कर कर बजरंग बली को गुड़ का भोग लगाएं। आशा करता हूं कि वीडियो काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूं आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।